Hello everyone, this is your educator Mansi Gupta. Welcome to the next video of Ready for Study. आज हम Class 9th की इंग्लिश की worksheet करने जा रहे हैं। ये आपकी ASSESSMENT WORKSHEET 7 है और इसकी डेट है 11 अक्टूबर 2021। ठीक है, तो यहाँ पर आप अपना नाम लिख लीजिएगा, यहाँ पर आप अपने टीचर का नाम लिखना जो आपको इंग्लिश पढ़ाते हैं। तो बच्चे आपको पता है कि आपका ASSESSMENT WORKSHEET में क्या आता है, आपने जितना भी 1 वीक में पढ़ा हुआ होता है worksheet के थ्रू, वही आपसे एक असेसमेंट के फॉर्म में पूछा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस करवाई जाएगी। यहाँ पे आपको 10 एमसीक्यूज़ दिए हुए हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम अपने पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन आपका अल्बर्ट आइंस्टीन का जो हमने चैप्टर पढ़ा था आपकी बुक का, उससे है। ठीक है, तो क्वेश्चन पढ़ते हैं। Albert work on general theory of relativity was proclaimed by the newspaper as. देखो जो, अ, अल्बर्ट ने जो थ्योरी पेश की थी, कौन सी theory? General theory of relativity. वो सबसे पहले उसकी घोषणा किस न्यूज़पेपर ने कैसे की थी, तो उसकी घोषणा बताइए किस तरीके से की गई थी। A mysterious, mysterious revolution, a scientific revolution, a musical revolution, a technological revolution. तो बताइए किस तरीके से की थी। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा, अ साइंटिफिक रेवोल्यूशन। ठीक है, रेवोल्यूशन का मतलब होता है क्रांति। अगला क्वेश्चन है, Einstein was deeply shaken due to the destruction cause by. Shaken का मतलब होता है बहुत बुरी तरीके से आघात पहुंचना, दुख होना। ठीक है, तो किस प्रकार के डिस्ट्रक्शन से आइंस्टीन बहुत दुखी होते हैं, तो वो है आपका the atomic bomb explosion in Japanese cities. अब देखो जो आपके ये आपको पता है हिरोशिमा और नागासाकी में अमेरिका ने एटॉमिक अटैक किया था, एटम बम गिराए थे। ठीक है, हिरोशिमा में और नागासाकी में कब गिराए थे? 6 अगस्त दो नाइनटीन फोर्टी फाइव को और 9 अगस्त 1945 को। तो ये जो, जो दो शहर थे जापान के, बहुत बुरी तरीके से तबाह हो गए थे। अब बात आती है एटम बम क्या होता है और ये किसने बनाया था। तो ये जो एटम बम की जो ट्रिक होती है ना, वो बेसिकली इन्होंने दी थी, अल्बर्ट आइंस्टीन ने दी थी। और जब उन्हें पता लगा कि उनकी टेक्निक से इतने लोगों को नुकसान हुआ, इतने लोग मर गए, तो उन्हें बहुत दुख हुआ था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है आपका, after finishing graduation Albert work as a. तो देखो ग्रेजुएशन के बाद वो टीचर के तौर पे काम करने लगे थे, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, टीचिंग एक्सपर्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका? नेक्स्ट क्वेश्चन है Albert's mother was, uh, Albert's mother was bothered by the intelligence of. तो जो अल्बर्ट की मदर थी वो किसकी इंटेलिजेंस से बहुत ज़्यादा प्रभावित होती हैं? तो मेलिविया का, मेलिविया। यहाँ ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट है, at what point in the affair did the child lost his parent. तो जो बच्चा था उसने अपने पेरेंट्स को कब खोया था? At the sweet meat shop, at the flower shop, at the balloon seller and at the round board. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर कौन सा ठीक होगा, आप सोचिए क्या होगा आपके अकॉर्डिंग।
यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल ठीक हो जाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पे पेन से ब्लैक कलर का मार्क करना है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है what did the child want to have at the flower shop. तो जो फूल की दुकान देखता है तो बच्चा उसमें क्या खरीदना चाहता है? A garland of roses, a garland of violets, a garland of gulmohar, a garland of lilies. तो देखो गार्लैंड का मतलब क्या होता है? माला। तो वो कौन सी माला चाहता था? गुलमोहर के फूलों की। तो गार्लैंड ऑफ गुलमोहर यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा, option number C, right. Next आपका क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट है how did the flowering mustard field look. तो जो फ्लावरिंग मास्टर था, फ्लावर बेचने वाला जो बंदा था, उसका फर्स्ट लुक कैसा था, है ना। तो देखो white like silver, red like rose, pale like melting gold या लवली लाइक अ रेनबो। तो यहाँ पे वो थोड़ा येलो सा था, है ना। सॉरी मैंने क्वेश्चन पढ़ा how did the flowering mustard है, ये मास्टर नहीं है मस्टर्ड है। तो जो फ्लावर का येलो कलर था वो कैसा दिख रहा था? येलो कलर दिख रहा था pale like a melting gold, यानी कि पिघले हुए सोने की तरह लग रहा था। नेक्स्ट है the name of marriage site situated in the middle of the pond near to Abdul's house was. तो क्या है इसका ऑप्शन बताइए? कल्याण मांछा, तीर्थ बराथी, रामतीर्था या रामा मंदिर। बताइए आपके अकॉर्डिंग क्या होगा, आप सोचिए। हाँ जी, रामतीर्था यहाँ पे बिल्कुल ठीक हो जाएगा कि उनके घर के पास में ये रामातीर्था पॉन्ड था, राइट। नेक्स्ट है अब्दुल फादर बिलीव इन। तो अब्दुल कलाम के जो फादर थे, देखो ये लोग बहुत गरीब फैमिली से थे, मैंने आपको बताया था नेक्स्ट पिछले worksheet में कि ये लोग बहुत मिडिल क्लास फैमिली से थे, लेकिन फादर मदर पढ़े लिखे ना होने के बावजूद भी बच्चों को अच्छी चीज़ें सिखाते हैं। तो वो उनको क्या सिखाते हैं? फ्रीडम ऑफ थॉट, मतलब आप कुछ भी सोचिए, अच्छा सोचिए, सोसाइटी के लिए अच्छा करिए, उनको ये चीज़ की वो सिखाते हैं और ये चीज़ की प्रेरणा देते हैं अच्छा करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है who help Kalam in getting his first wages. तो देखो आपको पता है कि डॉक्टर अब्दुल कलाम आज़ाद ने अपना पहला वेज कैसे कमाया था? By selling the newspaper, newspaper बेच के कमाया था। तो इसमें उन, उनकी किसने हेल्प की थी? तो इसमें उनकी हेल्प की थी हिज कज़न शमसुद्दीन, ठीक है। ये इनके काफ़ी क्लोज कज़न थे, राइट। बस ये आपका worksheet इतना ही था, ठीक है, सॉरी worksheet असेसमेंट इतना ही था। अगर आपको ये असेसमेंट का वीडियो हेल्पफुल लगता है तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट करके मुझे भी बताना कि वीडियो कैसा लगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ और असेसमेंट के साथ। तब तक के लिए thank you so much, bye bye.